लोकसभा चुनाव 2019 काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो फ्रेंड्स वो सभी क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं वो मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ। तो आप इस वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक जरूर देखना और वीडियो देखने के बाद आप ये ज़रूर बोलोगे वाह भाई क्या वीडियो बनाता है। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ravi study I Q GK पर। फिर मैं आपके लिए लोकसभा चुनाव 2019 से संबंधित मोस्ट इंपॉर्टेंट 70 क्वेश्चन एक ही वीडियो में लेकर आया हूँ। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। फ्रेंड्स अगर आपने ये 70 क्वेश्चन अच्छे से कर लिए, एग्जाम में आपको इस टॉपिक से ज़्यादातर क्वेश्चन मेरी वीडियो से ही मिलेंगे। फ्रेंड्स मैंने आपके लिए सारे क्वेश्चन सेलेक्टेड लिए हैं, वही क्वेश्चन लेकर आया हूँ जो क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं और अच्छे लेवल के क्वेश्चन हैं। तो फ्रेंड्स हम स्टार्ट कर लेते हैं अपने पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन हमारा है फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, आप इस वीडियो की जो प्लेलिस्ट है और वीडियो की डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना, वहाँ पे मैंने बहुत सारी वीडियोस डाली हुई हैं, वो वीडियोस भी आप जरूर देख लेना, आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। पहला क्वेश्चन है, मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल कितने समय का होता है? तो आपका सही आंसर होगा छः साल या आप बोलो पैंसठ साल, मतलब जो पहले हो जाए वही मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, मताधिकार से क्या अभिप्राय होता है? तो आपका सही आंसर होगा वोट देने का अधिकार जो होता है इसी को हम मताधिकार का कहते हैं। अगला क्वेश्चन करते हैं, संविधान के किस संशोधन द्वारा मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई? तो आपका सही आंसर होगा जो इकसठवां संविधान संशोधन था जो 1989 में किया गया था, इस संविधान संशोधन द्वारा मतदान की जो आयु थी वो 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई। अगला क्वेश्चन करते हैं, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में निर्वाचन आयोग का प्रावधान है? तो आपका सही आंसर होगा जो अनुच्छेद 324 है भारतीय संविधान का, इसमें निर्वाचन आयोग का प्रावधान दिया गया है। ये क्वेश्चन भी फ्रेंड्स मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार पूछा गया है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, संविधान के किस भाग में निर्वाचन आयोग के बारे में बताया गया है? तो आपका सही आंसर होगा जो भाग 15 है संविधान का, इसमें निर्वाचन आयोग के बारे में बताया गया है। अगला क्वेश्चन है, भारत के पहले चुनाव आयुक्त कौन थे? तो आपका सही आंसर होगा जो सुकुमार सेन है वो भारत के पहले चुनाव आयुक्त थे। फ्रेंड्स मैं आपको सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि फ्रेंड्स ये सभी क्वेश्चन एक अच्छे लेवल के हैं, काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं अगला एग्जाम आप जो भी दे रहे हो फ्रेंड्स 2019 2020 में उसमें क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे इसमें से। अगला सवाल देखते हैं, भारत के दूसरे मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? तो आपका सही आंसर होगा जो के वी के सुंदरम थे, ये भारत के दूसरे मुख्य चुनाव आयुक्त थे और जो पहला मैंने आपको बताया वो सुकुमार सेन थे। अगला क्वेश्चन हमारा, 2019 चुनाव में मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है? तो आपका सही आंसर होगा जो सुनील अरोड़ा है वो 2019 में मुख्य निर्वाचन आयुक्त हैं या आप बोलो मुख्य चुनाव आयुक्त हैं। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, भारत की निर्वाचन पद्धति किस देश से ली गई है? तो आपका सही आंसर होगा जो ब्रिटेन देश है, ब्रिटेन देश का जो संविधान है वहां से निर्वाचन पद्धति को हमारे देश में लिया गया है। अगला क्वेश्चन करते हैं, निर्वाचन आयोग का चेयरमैन कौन होता है? तो आपका सही आंसर होगा जो निर्वाचन आयोग का चेयरमैन है वो मुख्य निर्वाचन आयुक्त जो होता है वही निर्वाचन आयोग का चेयरमैन होता है।
अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, भारत में चुनाव आयोग की नियुक्ति कौन करता है? आपका सही आंसर होगा जो राष्ट्रपति है वही भारत में चुनाव आयोग की नियुक्ति करता है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, चुनाव के समय किसी चुनावी क्षेत्र में चुनाव प्रचार कितने समय पहले बंद कर देना पड़ता है? तो आपका सही आंसर होगा मतदान शुरू होने से 48 घंटे पहले जो है वो चुनाव के समय किसी भी चुनावी क्षेत्र में जो प्रचार होता है उसको बंद कर देना पड़ता है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, ईवीएम का पूर्ण रूप क्या होता है? आपका सही आंसर होगा इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन जो है वो ईवीएम का फुल फॉर्म होता है। ई का मतलब इलेक्ट्रॉनिक होता है, वी का मतलब वोटिंग होता है, एम का मतलब मशीन होता है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, भारत में किस दिन राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है? आपका सही आंसर होगा 25 जनवरी को भारत में राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, इस वीडियो में आपको मैं 70 क्वेश्चन करवाने वाला हूं। जब आपके 70 क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे मैं आपको यही क्वेश्चन एक बार फिर से रिवाइज भी करवाने वाला हूँ, ताकि फ्रेंड्स आपको सभी के सभी क्वेश्चन इसी वीडियो में हमेशा के लिए याद हो जाएँ। फिर जब आपको मैं सेवेंटी क्वेश्चन करवा दूंगा, रिवाइज भी करवा दूंगा, उसके बाद दो क्वेश्चन का टेस्ट है, दोनों क्वेश्चन का आंसर आपने मुझे कमेंट करके जरूर देना है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, राष्ट्रपति द्वारा निर्वाचन आयोग में कुल कितने लोगों की नियुक्ति की जाती है? तो आपका आंसर होगा राष्ट्रपति द्वारा निर्वाचन आयोग में कुल तीन लोगों की नियुक्ति की जाती है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, भारत में प्रथम आम चुनाव किस वर्ष हुए थे? तो आपका सही आंसर होगा उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर उन्नीस सौ बावन तक भारत में प्रथम आम चुनाव हुए थे और उन आम चुनाव हुए थे। और फ्रेंड्स कहीं कहीं आपको ऑप्शन में उन्नीस सौ बावन भी दिया हो सकता है, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ बावन के बीच में प्रथम आम चुनाव हुए थे। अगला सवाल है हमारा, भारतीय चुनाव में ईवीएम मशीन का प्रयोग सबसे पहले कब हुआ था? तो आपका सही आंसर होगा भारतीय चुनाव में ईवीएम मशीन का सबसे पहले प्रयोग उन्नीस सौ अंठानवे में हुआ था। अगला क्वेश्चन हमारा है, भारत में निर्वाचन आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो आपका सही आंसर होगा 25 जनवरी 1950 में भारत में निर्वाचन आयोग की स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन है, वोट देने के बाद जो उंगली पर स्याही लगाई जाती है वो किस रसायन की बनी होती है? तो आपका सही आंसर होगा वो सिल्वर नाइट्रेट की बनी होती है। फ्रेंड्स आप देखते हो कभी भी आप जब भी आप वोट, वोट करने जाओगे आपकी उंगली पर एक निशान लगाया जाता है इस तरह का, ठीक है, नीले रंग का। तो फ्रेंड्स वो जो होता है ना, जो स्याही होता है वो सिल्वर नाइट्रेट का बना होता है। अगला क्वेश्चन है, संपूर्ण चुनाव ईवीएम से कराने वाला पहला राज्य कौन सा था? तो आंसर है जो गोवा राज्य है भारत का, ये संपूर्ण ईवीएम कराने वाला पहला राज्य बना था और इसने उन्नीस सौ निन्यानवे में संपूर्ण चुनाव ईवीएम से करवाया था। अगला क्वेश्चन है, भारतीय निर्वाचन आयोग ने किस वर्ष अपनी स्वर्ण जयंती मनाई है? तो आंसर है इसका 2001 में भारतीय निर्वाचन आयोग ने स्वर्ण जयंती मनाई है। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया था? तो आंसर है 1989 में मतदान की जो आयु 21 वर्ष थी उसे घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया था। अगला क्वेश्चन करते हैं, प्रत्यक्ष निर्वाचन का अभिप्राय क्या होता है? तो आपका सही आंसर होगा जनता द्वारा प्रतिनिधि को चुनना प्रत्यक्ष निर्वाचन का अभिप्राय होता है। अगला क्वेश्चन करते हैं, चुनाव के दौरान राजनीतिक दलों के लिए आचार संहिता कौन तैयार करता है? तो आपका सही आंसर होगा जो निर्वाचन आयोग है यही चुनाव के दौरान राजनीतिक दलों के लिए आचार संहिता को तैयार करता है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। अगला क्वेश्चन करते हैं, निर्वाचन आयोग किस तरह की संस्था है? तो आपका सही आंसर होगा ये एक तरह की संवैधानिक संस्था है।
अगला क्वेश्चन है, निर्वाचन आयोग की नियुक्ति कितने वर्षों के लिए की जाती है? तो आपका सही आंसर होगा पाँच वर्ष के लिए निर्वाचन आयोग की नियुक्ति की जाती है। अगला क्वेश्चन है, मुख्य निर्वाचन आयुक्त को उसके पद से कैसे हटाया जा सकता है? तो आंसर है महाभियोग द्वारा मुख्य निर्वाचन आयुक्त को उसके पद से हटाया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, भारत में निर्वाचन सूची तैयार करने की ज़िम्मेदारी किसकी होती है? तो आंसर है निर्वाचन आयोग की भारत में निर्वाचन सूची तैयार करने की ज़िम्मेदारी होती है। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा के किस आधार, लोकसभा के में किस आधार पर सीटों को आवंटित किया जाता है? तो आंसर है जनसंख्या के आधार पर लोकसभा में सीटों को आवंटित किया जाता है। संविधान के किस अनुसूची में निर्वाचन आयोग के शपथ के बारे में बताया गया है? तो आपका आंसर होगा जो अनुसूची तीन है संविधान का, इसमें निर्वाचन आयोग के शपथ के बारे में बताया गया है। अगला क्वेश्चन करते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है, देश की एकमात्र महिला चुनाव आयुक्त कौन थी? तो आपका सही आंसर होगा जो वी एस रमा देवी हैं, ये देश की एकमात्र महिला चुनाव आयुक्त थी। अगला प्रश्न है, क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सा संसदीय चुनाव क्षेत्र सबसे बड़ा है? तो आपका सही आंसर होगा जो लद्दाख, जो कि जम्मू कश्मीर में है, ये क्षेत्रफल की दृष्टि से, से सबसे बड़ा संसदीय चुनावी क्षेत्र है। अगला प्रश्न है, किस राज्य ने सबसे पहले पंचायती राज को अपनाया? तो आपका सही आंसर होगा जो राजस्थान राज्य है भारत का, इसने सबसे पहले पंचायती राज को अपनाया। अगला क्वेश्चन है, भारत में मतदान की न्यूनतम आयु कितनी होती है? तो आपका सही आंसर होगा अठारह वर्ष जो है ये भारत में मतदान करने की न्यूनतम आयु है। अगला क्वेश्चन है, भारत में वर्त, भारत में वर्तमान में कितनी राष्ट्रीय पार्टी हैं? आपका सही आंसर होगा भारत में वर्तमान में सात राष्ट्रीय पार्टी हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में निर्वाचन सूची तैयार करने की ज़िम्मेदारी किसकी होती है? तो आपका सही आंसर होगा जो निर्वाचन आयोग है इसकी ज़िम्मेदारी होती है निर्वाचन सूची तैयार करने की। अगला क्वेश्चन है, संविधान के अनुसार लोकसभा की अधिकतम सीटें कितनी होती हैं? तो आपका सही आंसर होगा संविधान के अनुसार 545 सीटें होती हैं और दो सीटें, वैसे 543 होती है, इसमें दो सीटें जो होती हैं वो एंग्लो इंडियन की होती है, ठीक है, मतलब कुल मिला के 545 सीटें हैं संविधान के अनुसार लोकसभा में। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो आपका सही आंसर होगा निम्न सदन या आप बोल लो अस्थायी सदन। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, भारत के पहले लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? तो आपका सही आंसर है जीवी मावलंकर जो है वो लोकसभा के पहले अध्यक्ष थे। अगला क्वेश्चन है, सर्वाधिक लोकसभा सीट किस राज्य में है? आपका सही आंसर होगा जो उत्तर प्रदेश है, इसमें सर्वाधिक लोकसभा सीटें और कुल मिला के अस्सी सीटें हैं यहाँ पे। अगला क्वेश्चन करते हैं, लोकसभा या विधानसभा में किसी चुनावी प्रत्याशी की जमानत राशि कब जब्त कर ली जाती है? आपका सही आंसर होगा मतदान का एक बटे छह भाग मतदान प्राप्त न करने पर उस लोकसभा या विधानसभा में चुनावी प्रत्याशी की जमानत जब्त कर ली जाती है। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा का कार्यकाल कितने वर्षों क्या होता है? आपका सही आंसर होगा लोकसभा का कार्यकाल पाँच वर्षों का होता है।
अगला क्वेश्चन है, लोकसभा सदस्य की न्यूनतम आयु कितनी होती है? आपका सही आंसर होगा लोकसभा सदस्य की न्यूनतम आयु होती है 25 वर्ष। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा को और किस नाम से जाना जाता है? फ्रेंड्स दो नाम मैंने आपको ऊपर बताया, तीसरा नाम है हाउस ऑफ द पीपल. अगला क्वेश्चन है, जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदन को क्या कहते हैं? आपका सही आंसर होगा लोकसभा कहा जाता है जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदन को। वर्तमान में लोकसभा में कितने सदस्य हैं? आपका सही आंसर होगा 545 सदस्य हैं वर्तमान में लोकसभा में। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, मेरे और भी यूट्यूब चैनल है, अगर आपने मैथ्स और रीजनिंग बिल्कुल एक्सपर्ट लेवल का पढ़ना है तो आपको रवि स्टडी आईक्यू मैथ्स पे आना पड़ेगा, बिल्कुल एक्सपर्ट लेवल का पढ़ाया गया है। और मेरे एक मोटिवेशनल और टेक वाला चैनल है, वो है रवि बॉस। तो फ्रेंड्स आप इन दोनों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और आप मुझे फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हो, वो है Ravi study I Q G K। कोई भी क्वेश्चन का डाउट है तो मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो। और फ्रेंड्स बाकी वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए आप टेलीग्राम पेज भी ज्वाइन कर सकते हो, वो है Ravi study I Q G K। अगला क्वेश्चन करते हैं, भारत में ईवीएम मशीन को किसने बनाया था? आपका सही आंसर होगा जो एमबी हनीफा थे, इन्होंने भारत में ईवीएम मशीन को बनाया था। अगला क्वेश्चन है, भारत में मताधिकार किस तरह का अधिकार है? आपका सही आंसर होगा ये तरह का विधिक अधिकार है। 2019 चुनाव में कौन सी लोकसभा चुनी जाएगी? आपका सही आंसर होगा सत्रहवीं लोकसभा को चुना जाएगा 2019 चुनाव में। अगला क्वेश्चन है, पहली बार मतदाता हेल्पलाइन नंबर का क्या बनाया गया है? तो आपका आंसर है जो 1950 है, इसे मतदाता हेल्पलाइन बनाया गया है 2019 चुनाव के लिए। अगला क्वेश्चन है, 2019 का चुनाव कितनी सीटों पर हो रहा है? आपका सही आंसर होगा 543 सीटों पे हो रहा है 2019 का चुनाव। अगला क्वेश्चन है, किसी भी पार्टी को बहुमत के लिए कम से कम कितनी सीट चाहिए? तो आपका सही आंसर होगा दो सौ बहत्तर सीट चाहिए बहुमत के लिए। अगला क्वेश्चन है, 2019 चुनाव में सरकार बनाने के लिए कितनी सीटों की जरूरत होगी? आपका सही आंसर होगा 273 सीटों की जरूरत होगी 2019 चुनाव में सरकार बनाने के लिए। अगला क्वेश्चन है, 2019 का चुनाव कितने चरणों में होगा? आपका सही आंसर है 2019 का चुनाव जो है 7 चरणों में होगा। अगला क्वेश्चन है, सत्रहवीं लोकसभा चुनाव के परिणाम कब आएंगे? आपका सही आंसर है 23 मई को सत्रहवीं लोकसभा चुनाव के परिणाम आएंगे। अगला क्वेश्चन है, 2019 के चुनाव में आचार संहिता किस दिन लागू हुई है? आपका सही आंसर है 10 मार्च को 2019 के चुनाव में आचार संहिता को लागू किया गया है। अगला क्वेश्चन है, 2019 का चुनाव 7 चरणों का चुनाव कब से कब तक होगा? तो आपका सही आंसर है 11 अप्रैल से 19 मई तक 2019 का जो 7 चरणों का चुनाव होना है वो होना है 11 अप्रैल से लेके 19 मई तक। अगला क्वेश्चन है, दिनेश गोस्वामी समिति का संबंध किससे था? आपका सही आंसर है निर्वाचनों सुधारों से। अगला क्वेश्चन है, न्यायालय द्वारा अपराधी घोषित किए गए व्यक्ति का चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य करार देने का निर्णय किसके द्वारा किया गया है? आपका सही आंसर है संसद के द्वारा।
अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति का चुनाव किसके द्वारा संचालित किया जाता है? आपका सही आंसर है भारत के निर्वाचन आयोग द्वारा राष्ट्रपति का चुनाव को संचालित किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, निर्वाचन आयोग को तीन सदस्य आयोग किस वर्ष में बनाया गया? आपका सही आंसर होगा 1989 में। चुनाव आयोग ने चुनाव के खर्चों का अधिकतम सीमा क्या रखी है? तो आपका सही आंसर है बड़े राज्यों में 40 लाख से बढ़ाकर 70 लाख कर दी गई है, छोटे राज्यों में 22 लाख से बढ़ाकर चौवन लाख कर दी गई है और विधानसभा चुनाव में 16 लाख से बढ़ाकर 25 लाख कर दी गई है। और फ्रेंड जो दिल्ली है वहाँ पे 70 लाख है, ठीक है, ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन करते हैं, लोकसभा चुनाव के उम्मीदवार को चुनाव लड़ने के लिए कितने रुपए की सुरक्षा राशि के रूप में जमा कराना पड़ता है? आपका सही आंसर होगा पच्चीस हजार रुपये। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा संसदीय निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है? आपका सही आंसर होगा जो चांदनी चौक है दिल्ली का, ये क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा संसदीय निर्वाचन क्षेत्र है। अगला क्वेश्चन करते हैं, भारतीय जनता पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या है? आपका सही आंसर है जो कमल है, ये भारतीय जनता पार्टी का चुनाव चिन्ह है। अगला क्वेश्चन करते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का चुनाव चिन्ह क्या है? आपका सही आंसर है जो पंजा है, ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का चुनाव चिन्ह है। अगला क्वेश्चन है, बहुजन समाज पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या है? आपका सही आंसर है जो हाथी है, ये बहुजन समाज पार्टी का चुनाव चिन्ह है। अगला क्वेश्चन है, 2019 लोकसभा चुनाव किस किस तारीख को होगा? आपका सही आंसर है 11 अप्रैल, 18 अप्रैल, 23 अप्रैल और 29 अप्रैल को, और 6 मई, 12 मई और 19 मई को 2019 लोकसभा चुनाव होंगे। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, 2019 के चुनाव में कितने मतदाता हिस्सा लेंगे? आपका सही आंसर है 90 करोड़ जो मतदाता हैं वो 2019 के चुनाव में हिस्सा लेंगे। अगला क्वेश्चन हमारा 2019 के चुनाव में कितने नए मतदाता हिस्सा लेंगे? आपका सही आंसर है 8.4 करोड़ लोग जो हैं जो 2019 के चुनाव में नए मतदाता हिस्सा लेंगे। अगला क्वेश्चन है, सोलहवीं लोकसभा में भाजपा को कितनी सीटें मिली थी? आपका सही आंसर है दो सौ बयासी सीटें मिली थी सोलहवीं लोकसभा में भाजपा को। आखिरी क्वेश्चन कर लेते हैं इस वीडियो का, इसके बाद मैं आपको रिवीजन भी करवाने वाला हूं, तो वीडियो एंड तक जरूर देखना। सोलहवीं लोकसभा में कांग्रेस को कितनी सीटें मिली थी? आपका सही आंसर है चौवालीस सीटें मिली थी सोलहवीं लोकसभा में। फ्रेंड्स मैंने आपको ये मैंने आपको ये सत्तर क्वेश्चंस करवाए, उसके बाद मैंने आपको बताया था कि मैंने आपको दो क्वेश्चन का टेस्ट भी रखा है, लेकिन मैं टेस्ट में आपसे बाद में लूँगा, लेकिन जो मैंने आपको सत्तर क्वेश्चंस करवाए हैं अभी एक बार फिर से रिवाइज करवा देता हूँ ताकि फ्रेंड्स आपको सभी के सभी क्वेश्चंस हमेशा के लिए याद हो जाएँ इसी वीडियो में। और फ्रेंड्स ये gk को याद करने का सबसे बेस्ट तरीका है। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करिए। पहला क्वेश्चन हमारा है, मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल कितने समय का होता है? सही आंसर है छः साल या पैंसठ साल जो पहले हो जाए। मताधिकार से क्या अभिप्राय होता है? सही आंसर है वोट देने का अधिकार। संविधान के किस संशोधन द्वारा मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई? सही आंसर है इकसठवें संविधान संशोधन 1989। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में निर्वाचन आयोग का प्रावधान है? आपका सही आंसर है अनुच्छेद 324।
संविधान के किस भाग में निर्वाचन आयोग के बारे में बताया गया है? तो आपका सही आंसर है भाग पंद्रह। भारत के पहले चुनाव आयुक्त कौन थे? सही आंसर है सुकुमार सेन। भारत के दूसरे मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? आपका सही आंसर है के वी के सुंदरम। 2019 के मुख्य चुनाव निर्वाचन आयुक्त कौन है? आपका सही आंसर है सुनील अरोड़ा। भारत की निर्वाचन पद्धति किस देश से ली गई है? सही आंसर है ब्रिटेन। निर्वाचन आयोग का चेयरमैन कौन होता है? भारत में चुनाव आयोग की नियुक्ति कौन करता है? सही आंसर है जो राष्ट्रपति है वो भारत में चुनाव आयुक्त की नियुक्ति करता है। चुनाव के समय किसी चुनावी क्षेत्र में चुनाव प्रचार कितने समय पहले बंद कर देना पड़ता है? आंसर है मतदान शुरू होने से 48 घंटे पहले। ईवीएम का पूर्ण रूप क्या होता है? सही आंसर है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। भारत में किस दिन राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है? सही आंसर है इसका 25 जनवरी। राष्ट्रपति द्वारा निर्वाचन आयोग में कुल कितने लोगों को नियुक्ति की जाती है? आंसर है तीन। भारत में प्रथम आम चुनाव किस वर्ष हुए थे? आंसर है उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ बावन के बीच। भारतीय चुनाव में ईवीएम मशीन का प्रयोग सबसे पहले कब हुआ था? आंसर है 1998। भारत में निर्वाचन आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? आंसर है 25 जनवरी 1950। वोट देने के बाद जो उंगली पर स्याही लगाई जाती है वो किस रसायन की बनी होती है? आंसर है सिल्वर नाइट्रेट। संपूर्ण चुनाव ईवीएम से कराने वाला पहला राज्य कौन सा था? आंसर है गोवा 1999। भारतीय निर्वाचन आयोग ने किस वर्ष अपनी स्वर्ण जयंती मनाई? आंसर है 2001। किस वर्ष मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई? आंसर है 1989। प्रत्यक्ष निर्वाचन का अभिप्राय क्या होता है? आपका सही आंसर है जनता द्वारा प्रतिनिधि को चुनना। चुनाव के दौरान राजनीतिक दलों के लिए आचार संहिता कौन तैयार करता है? आंसर है निर्वाचन आयोग। निर्वाचन आयोग किस तरह की संस्था है? सही आंसर है संवैधानिक संस्था। निर्वाचन आयोग की नियुक्ति कितने वर्षों के लिए की जाती है? सही आंसर है आठ वर्ष। मुख्य निर्वाचन आयुक्त को उसके पद से कैसे हटाया जा सकता है? सही आंसर है महाभियोग द्वारा। भारत में निर्वाचन सूची तैयार करने की ज़िम्मेदारी किसकी होती है? आंसर है निर्वाचन आयोग। लोकसभा में किस आधार पर सीटों को आवंटित किया जाता है? आंसर है जनसंख्या के आधार पर। संविधान के किस अनुसूची में निर्वाचन आयोग के शपथ के बारे में बताया गया है? आंसर है अनुसूची तीन। देश की एकमात्र महिला चुनाव आयुक्त कौन थी? आंसर है वी एस रमा देवी। क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सा संसदीय चुनाव क्षेत्र सबसे बड़ा है? आंसर है लद्दाख, जम्मू कश्मीर में। किस राज्य ने सबसे पहले पंचायती राज को अपनाया? आंसर है राजस्थान। भारत में मतदान की न्यूनतम आयु कितनी होती है? आंसर है अठारह वर्ष। भारत में वर्तमान में कितनी राष्ट्रीय पार्टी हैं? आंसर है सात।
भारत में निर्वाचन सूची तैयार करने की ज़िम्मेदारी किसकी होती है? आंसर है निर्वाचन आयोग। संविधान के अनुसार लोकसभा की अधिकतम सीटें कितनी होती है? आंसर है 545। लोकसभा को अन्य किस नाम से जाना जाता है? आंसर है निम्न सदन और अस्थायी सदन। भारत के पहले लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? आंसर है जीवी मावलंकर। सर्वाधिक लोकसभा सीट किस राज्य में है? आंसर है उत्तर प्रदेश। लोकसभा या विधानसभा में किसी चुनावी प्रत्याशी की जमानत राशि जब्त कब कर ली जाती है? आंसर है मतदान का एक बटे छः भाग मतदान प्राप्त ना करने पर। लोकसभा का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? आंसर है पाँच वर्षों का। लोकसभा सदस्यों की न्यूनतम आयु कितनी होती है? आंसर है पच्चीस वर्ष। लोकसभा को और किस नाम से जाना जाता है? आंसर है हाउस ऑफ द पीपल. जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदन को क्या कहा जाता है? आंसर है लोकसभा। वर्तमान में लोकसभा में कितनी सदस्य हैं? आंसर है 545। भारत में ईवीएम मशीन को किसने बनाया था? आंसर है एम बी हनीफा। भारत में मताधिकार किस तरह का अधिकार है? आंसर है विधिक अधिकार। 2019 चुनाव में कौन सी लोकसभा चुनी जाएगी? आंसर है सत्रहवीं। पहली बार मतदाता हेल्पलाइन नंबर कब बनाया गया? आंसर है 1950। 2019 का चुनाव कितनी सीटों पर हो रहा है? सही आंसर है 543। किसी भी पार्टी को बहुमत के लिए कम से कम कितनी सीटें चाहिए? आंसर है दो सौ बहत्तर। 2019 चुनाव में सरकार बनाने के लिए कितनी सीटों की जरूरत होगी? आंसर है दो सौ तिहत्तर। 2019 का चुनाव कितने चरणों में होगा? सही आंसर है सात। सत्रहवीं लोकसभा चुनाव के परिणाम कब आएँगे? आंसर है तेईस मई को। 2019 के चुनाव में आचार संहिता किस दिन लागू हुई है? आंसर है 10 मार्च को। 2019 का चुनाव सात चरणों का चुनाव कब से कब तक होगा? आंसर है 11 अप्रैल से लेकर 19 मई तक। दिनेश गोस्वामी समिति का संबंध किससे था? आंसर है निर्वाचन सुधारों से। न्यायालय द्वारा अपराधी घोषित किए गए व्यक्ति का चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य करार कर देने का निर्णय किसके द्वारा किया गया? आंसर है संसद। राष्ट्रपति का चुनाव किसके द्वारा संचालित किया जाता है? आंसर है भारत के निर्वाचन आयोग द्वारा। निर्वाचन आयोग के तीन सदस्यीय आयोग किस वर्ष में बनाया गया? आंसर है 1989। चुनाव आयुक्त ने चुनावों में खर्च की अधिकतम सीमा क्या रखी है? आंसर है बड़े राज्यों में 40 लाख से बढ़ाकर 70 लाख, छोटे राज्यों में 20 लाख से बढ़ाकर चौवन लाख और विधानसभा और विधानसभा चुनाव में 16 लाख से बढ़ाकर 25 लाख कर दिया गया है। लोकसभा चुनाव के उम्मीदवार को चुनाव लड़ने के लिए कितने रुपए की सुरक्षा राशि के रूप में जमा कराना पड़ता है? आंसर है पच्चीस हजार। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा संसदीय निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है? आंसर है चांदनी चौक, दिल्ली का।
भारतीय जनता पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या है? आंसर है कमल का फूल। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का चुनाव चिन्ह क्या है? आंसर है पंजा। बहुजन समाज पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या है? आंसर है हाथी। 2019 लोकसभा चुनाव किस किस तारीख को होंगे? आंसर है 11 अप्रैल, 18 अप्रैल, 23 अप्रैल और 29 अप्रैल, 6 मई, 12 मई और 19 मई। 2019 के चुनाव में कितने मतदाता हिस्सा लेंगे? आंसर है 90 करोड़। 2019 के चुनाव में कितने नए मतदाता हिस्सा लेंगे? आंसर है 8.4 करोड़। सोलहवीं लोकसभा में भाजपा को कितनी सीटें मिली थी? आंसर है दो सौ बयासी। सोलहवीं लोकसभा में कांग्रेस को कितनी सीटें मिली थी? सही आंसर है चौवालीस। फ्रेंड्स, मैंने आपको ये सत्तर क्वेश्चंस करवाए, उसके बाद मैंने आपको यही क्वेश्चन एक बार फिर से रिवाइज भी करवा दिया। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको इस वीडियो आपको सभी के सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे और याद भी हो गए होंगे इसी वीडियो में। फ्रेंड्स, मैंने आपको बताया था कि जब मैं आपको सत्तर क्वेश्चन करवा दूंगा, रिवाइज भी करवा दूंगा, उसके बाद दो क्वेश्चन का टेस्ट है, दोनों क्वेश्चन का आंसर आपने मुझे कमेंट करके जरूर देना है। पहला क्वेश्चन है, मुख्य चुनाव आयोग का कार्यकाल कितने समय का होता है? दूसरा है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में निर्वाचन आयोग का प्रावधान है? फ्रेंड्स, आपने दोनों क्वेश्चन का आंसर कमेंट करके जरूर देना है। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आपके फ़ोन पर सबसे पहले मिल जाए। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं मेरे और भी यूट्यूब चैनल है। अगर आपने मैथ्स रीजनिंग बिल्कुल एक्सपर्ट लेवल का पढ़ना है, अगर फ्रेंड्स आप ये सोचते हो कि अगर हम दिल्ली जाएंगे तो ही हमारा एग्जाम क्लियर होगा, तो फ्रेंड्स आप इस भ्रम को निकाल दो, क्योंकि हमारे चैनल पे जो भी पढ़ाया गया है बहुत अच्छे लेवल का पढ़ाया गया है, बहुत बेहतरीन ढंग से समझाया गया है, अच्छे लेवल के सभी क्वेश्चंस करवाए गए हैं। तो आपको आना पड़ेगा Ravi study I Q maths, यहाँ पे मैथ्स और रीजनिंग पढ़ाया जाता है। ठीक है, मेरा एक मोटिवेशन और टेक वाला चैनल है, वो है रवि बॉस। दोनों चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और आप इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन और प्लेलिस्ट जरूर देख लेना, वहाँ पे बहुत सारी वीडियोस आपको मिल जाएंगे। और आप मुझे फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पेज पे फॉलो कर सकते हो, वो है Ravi study I Q G K. ठीक है फ्रेंड्स, मेरा फेसबुक चैनल भी एक्टिवेट हो गया हुआ है, वो है Ravi study I Q G K. और इंस्टाग्राम पे आप कोई मैसेज मुझे भेज सके, अपने डाउट क्लियर कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.